इस पर आपको बाताने वाँ रहा हूं कि किस तरह से आप जान सकते हैं कि आपने करन्टली फेस्बूक कब लॉग इन किया था कब साइन इन फेस्बूक पर किया था और कहा से किया था और टाइम क्या था मतलब इससे आपको बहुती फाइदा हो सकता है कि जानने के लिए कि कहां से मतलब एक्टिविटी हो रही है लॉग इन की कुछ सस्पीश एक्टिविटी हो रही है अगर आपके आकाउंड में फेस्बूक पर आए जानते हैं देखिए यहाँ पर मैं लॉग इन हूँ आपको अपने फेस्बूक अकाउंट पर साइन इन करना है और दिखिए यहाँ पर एक ये मटन नज़रा रहा है यहाँ पर क्लिक करेंगे और सेटिंग्स पर क्लिक आए उसके बार सेटिंग्स पर जैसे हमने क्लिक किया तो यह देखिए यह जन्रल का option आपको नजर आएगा सबसे पहले तो और उसके नीचे security का जो option है उस पर हमें click करना है एक बार click किया हमने security के option पर और यहाँ पर देखिए यह देखिए वेर यू आर लॉग इन रिवीव और मैनेज यूए वेर यू आर करेंटली लॉग इन टू फेसबूप यह option है इस पर एडिट का यह जो आगे बटन है इस पर हमें click करना है तो यह देखिए करेंटली मैं Google Chrome यूज़ कर रहा हूँ Windows 7 ऑपरेटिंग सिस्टम है मुंबई से मैं इस account को लॉग इन कर रहा हूँ करेंट से और थोड़ी देर पहले भी मैंने इसी से ही लॉग इन किया था और रही बात देखिए यह messenger Facebook Messenger से मैंने 16 October 2016 को यह application के जरिए Android mobile device था यहां से लॉग इंग किया था और September में मैंने वही किया था और 2016 जून में भी यही मैंने Android device से यह account Facebook account operate किया था sign in किया था तो इस तरह से आप यहां पर यह location का पता लगा सकते हैं कि मतलब कहां से आप मतलब ने क्या activity की थी currently login की कहां से मतलब आपने किस time पर यह रिखे time भी नज़र आ रहा है यहां पर तीन दस और यहां पर भी time नज़र आएगा इस तरह से यह रिखे चार 38 38 438 तो इस तरह से आप पता लगा सकते हैं और आसानी से चेक भी कर सकते हैं कि मतलब समझ लिजे मैं मुंबई में रहता हूं और मुंबई के बहार से मतलब समझ लिजे दिल्ली से किसी ने आपका account यहां से location बता रहा होगा कि operate किया है तो यह खतरे की गंटी है आपक तुरंत आपका Facebook password चेंज कर सकते हैं आसानी से आप अपने account को secure कर सकते हैं और report भी कर सकते हैं Facebook को की suspicious activity हो रही है मेरा account login हो रहा है अलग-अलग location से तो यह एक फाइदा है इस feature का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों वीडियो पसंदार तो ज़रूर हमारे